हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Advocate Nitish Banka. आप हैं मेरे YouTube channel Lexspeak Legal में। मैं आपके सामने आज एक बहुत ही बेहतरीन वीडियो प्रस्तुत करने जा रहा हूं। ये जो है मेंटेनेंस का एक ग्राउंड है जो बहुत कम लोग यूज़ करते हैं। आज मैं इसके बारे में थोड़ा डिस्कस करूंगा आपको कि मेंटेनेंस जो है आपका ये ग्राउंड अगर आप यूज़ करेंगे तो मेंटेनेंस जो है का केस ही पूरा खारिज हो सकता है और बहुत कम लोग जो है इस ग्राउंड को यूज़ करते हैं या इस तरफ जो है ध्यान जाता है। देखिए, मेंटेनेंस कम करने के या ज़ीरो करने के दो तीन तरीके हैं। एक, या तो वाइफ जो है अर्निंग है, अगर वाइफ अर्निंग है तो ऑब्वियसली आपको जो है थोड़ा एफर्ट मारना पड़ेगा और उसकी जो इनकम है, एग्जैक्ट इनकम है, वो कोर्ट के सामने रखनी पड़ेगी। वाइफ अर्निंग है और वो छुपा रही है कि वो कितना अर्न करती है, तो आपकी ड्यूटी है कि आपको ये फाइंड करना है कि वो कितना कमा रही है और कहाँ काम कर रही है। तो सेक्शन 91 का यहाँ पे प्रयोग आप कर सकते हैं और यहाँ पे जो है आप ये चीज़ फाइंड आउट कर सकते हैं कि वाइफ जो है कितना अर्न करती है। अब एक और तरीका है जो कि बहुत कम लोग यूज़ करते हैं। वो तरीका है कि वाइफ जो है अपने आप ही जो है मैट्रिमोनियल होम जो है छोड़ के चली गई। देखिए, जनरली 95% पिटिशंस में यही लिखा होता है कि मेरे साथ जो है दहेज की मांग की गई, मुझे मारा पीटा गया और मुझे जो है घर से बाहर निकाल दिया गया, इसलिए जो है मुझे चाहिए भरण पोषण यानी मेंटेनेंस। तो ये जो है 90% केसेस में तो यही एलिगेशंस होते हैं और इसी पे ही जो है मेंटेनेंस का पूरा केस आपका चलता है। अब यहाँ पे आपको जो है पहली चीज़ इफेक्टिव क्रॉस एग्जामिनेशन से ये आपको निकालना है कि ऐसी कोई क्रुएल्टी हुई नहीं, ऐसा कोई इंसिडेंट हुआ ही नहीं, ऐसा कोई प्रूफ ही नहीं है कि वाइफ जो कह रही है क्रुएल्टी हुई है उसके साथ, ऐसा कुछ हुआ ही नहीं, झूठा केस है और मेंटेनेंस जो है वो नहीं देनी चाहिए क्योंकि वाइफ जो है बिना किसी कारण से मैट्रिमोनियल होम छोड़ के चली गई। अब देखिए यहाँ पे जो है एक कैच है, आप जो है फाइनल आर्ग्यूमेंट में ये चीज़ आर्ग्यू करते नहीं है कि वाइफ ने जो है क्रुएल्टी जो है प्रूव नहीं की। वाइफ ने जब क्रुएल्टी प्रूव नहीं हुई तो वाइफ के पास और कोई रीज़न नहीं है मैट्रिमोनियल होम छोड़ने का। अब जब कोई और कोई रीज़न नहीं है मैट्रिमोनियल होम छोड़ने का, तो बिना किसी रीज़न के वो जो है मैट्रिमोनियल होम उसने छोड़ा है, ये फैक्ट जो है बिल्कुल एस्टैब्लिश हो जाता है। तो ये चीज़ जो है आप आर्ग्यू नहीं करते और इस पे एक बहुत अच्छी सुप्रीम कोर्ट की, ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट है, वो हम यूज़ नहीं करते।
तो और एक जजमेंट और गुजरात हाई कोर्ट की मैंने देखा था, जो ऑनरेबल Supreme COURT की इस जजमेंट जो मैं आप अभी बात कर रहा हूँ, इस जजमेंट को यूज़ करके जो है मेंटेनेंस जो है बिल्कुल खारिज हो गया था ये वाला केस मेंटेनेंस का। तो यानी ग्राउंड है कि वाइफ किसी रीज़न से, बिना किसी रीज़न के जो है मैट्रिमोनियल होम उसने छोड़ा, उसने कोई ट्राई नहीं किया कि रिकन्सिलिएशन का या मीडिएशन का। हस्बैंड के साइड से एफर्ट था रिकन्सिलिएशन का, मीडिएशन का, या फिर उसने जो है restitution of conjugal rights RCR का केस भी डाला था। तो यहाँ पे ये प्रूव हो सकता है कि वाइफ जो है बिना किसी रीज़न के यानी युक्त युक्त कारण के जो है मैट्रिमोनियल होम से सेपरेट रह रही है, क्योंकि क्रुएल्टी तो वो प्रूव नहीं कर पाई। आपने जो है उसे क्रॉस एग्जामिनिंग करा उसे और ऐसे सर्कमस्टांसेस निकाले जिससे ये प्रूव हो जाता है कि क्रुएल्टी तो हुई नहीं है। जब क्रुएल्टी नहीं हुई है, जब वो एलेज कर रही है कि क्रुएल्टी के ग्राउंड पे उसे घर से बाहर निकाल दिया गया, उसने कोई कंप्लेंट नहीं की, ना कोई उसने एमएलसी कराई, कुछ भी नहीं किया, और यहाँ पे जो है जब ये चीज़ें प्रूव हो जाती है कि क्रुएल्टी हुई नहीं, तो फिर क्या रीज़न था कि वो जो है मैट्रिमोनियल होम से जो है वो अपनी मर्ज़ी से गई, और यही फिर प्रूव होता है कि वो अपनी मर्ज़ी से गई गई मैट्रिमोनियल, और कोई रीज़न नहीं है, क्योंकि क्रुएल्टी वो ग्राउंड नहीं है जिससे वो वो जो है इफेक्ट होके वो जो है मैट्रिमोनियल होम से बाहर चली गई। तो ये जो ग्राउंड है ना, ये बहुत कम लोग यूज़ करते हैं, और इसकी जो जजमेंट है ये मैंने आपको बताई ऑनरेबल Supreme COURT की। अगर आपको ये जजमेंट चाहिए तो अगले सात दिन तक आप, मैं जो है ये आपकी मेल आईडी पे जो है पर्सनली मेल करूँगा सात दिन तक सिर्फ। उसके बाद ये जजमेंट मैं जो है डिस्क्रिप्शन लिंक में डाल दूँगा। पर आपको जो है अगर अभी जजमेंट ये चाहिए तो आप अपना जो ईमेल आईडी है कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए, मैं आपको ये जजमेंट जो है आपके ईमेल आईडी पे प्रोवाइड कर दूँगा। एक ऑनरेबल Supreme COURT की जजमेंट और एक गुजरात हाई कोर्ट की मैं पर्सनली मेल करूँगा अगले सात दिनों तक। बट सात दिन के बाद मैं जो है ये जो जजमेंट है इसका जो आर्टिकल है वो मैं अपलोड कर दूँगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो फिर आपको कमेंट करने की ज़रूरत नहीं होगी, आपको वैसे डिस्क्रिप्शन बॉक्स से जो है मिल जाएगा। और आपको एक और चीज़ करनी है, आपको ये मेरे चैनल को Subscribe करना है, वीडियो को लाइक करना है, और आप जो है अपना कमेंट सेक्शन में अपनी ईमेल आईडी भेज दीजिए, मैं आपको पर्सनली जो है ये मेल करूँगा। ये जो जजमेंट है, दो जजमेंट है, ये दो जजमेंट मैं आपको मेल पे पूरी पूरी जजमेंट आपको मेल करूँगा। बहरहाल वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ चैनल को मेरे Subscribe कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। धन्यवाद, thank you very much.